Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं अच्छी तरीके से आपकी पढ़ाई चल रही होगी, प्रिपरेशंस करते रहो, बोर्ड एग्जामिनेशन सर पे आ चुके हैं, यानी कि यार आपको अभी अपना जो पढ़ाई का जो रेस है ना उसमें भागना पड़ेगा, थोड़ा सा सीरियस भी होना पड़ेगा। तो यार मेरी तरफ से all the very best, keep studying. And जैसा कि आप डिमांड कर रहे थे कि यार सर स्ट्रैटेजी वीडियो लेकर आओ, तो बहुत जल्द मतलब चुटकी बजाते ही आप देखो यार with in some few days आपको स्ट्रैटेजी वीडियो मिल रहा होगा, बहुत जल्दी आ जाएगा। ट्वेल्थ के लिए भी आ जाएगा, टेंथ के लिए भी आ जाएगा, तो चिंता मत करना। बस दोस्तों में बता के रखो, फैला के रखो सभी दोस्तों को कि यार बहुत जल्दी jrtutorials पे tenth and twelfth board examination का स्ट्रैटेजी वीडियो बेहतरीन तरीके से आने वाला है, ठीक है। साथ ही मैं Instagram पे अभी तक फॉलो नहीं किया तो जरूर से फॉलो कर लेना। यहाँ पे आपको बहुत सारे अपडेट्स पता चलती है हमारे चैनल के बारे में भी, मेरे पर्सनल लाइफ के बारे में भी, बहुत सारी चीजें। और आप मुझे यहाँ पे कुछ भी आप पढ़ रहे हो उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, मुझे मेंशन कर सकते हो स्टोरी पे, मैं आपको रीमेंशन करूंगा। इस प्रकार से काफी अच्छा लगता है, कनेक्टेड रहो सोशल मीडिया पे, काफी ज्यादा मजा आएगा। देखो हमारा जो टॉपिक चल रहा था दोस्तों टेंथ स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स टू का जो हमारा दूसरा नया बैच चल रहा है, ऑलरेडी एक बैच कंप्लीट है जिसमें पूरा का पूरा हर चीज आपके लिए प्रेजेंट है। हर चीज जो भी आपको पढ़ना है, science, maths, history, geography, political science, English, grammar, हर एक चीज आपके लिए मिल जाएगा। बस सर्च करो हमारे चैनल पे, हर एक चीज है, पढ़ाई करते रहो अच्छी तरीके से। हमारा ये जो सेकंड बैच है इसमें आपके लिए मैथ्स टू यानी ज्योमेट्री सब्जेक्ट की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपका सर्कल चैप्टर चल रहा था। अब ये जो सर्कल चैप्टर अगर आप देखोगे तो इसमें हमारा चल रहा है प्रैक्टिस सेट नंबर 3.5। अब ये जो प्रैक्टिस सेट नंबर 3.5 है ये हमारा आखिरी प्रैक्टिस सेट है इस चैप्टर का। और आज लेक्चर देखोगे तो ग्यारहवां लेक्चर है, तो सोचो दोस्तों ग्यारह लेक्चर लग गए हमें इस चैप्टर को कंप्लीट करने में, यानी कि इसको कितना बेहतरीन तरीके से हमने पढ़ाया है दोस्तों। एक एक चीज है बारीकी से आपको एक्सप्लेन किया है। कोई एवरेज से एवरेज बच्चा भी अगर पहली बार ये पूरा लेक्चर बाय लेक्चर वीडियोस देख ले इस चैप्टर का, क्या पूरे हमारे सिलेबस का, उसको ना हंड्रेड में से एटलीस्ट 90-95% मार्क्स मिल सकते हैं अगर वो शिद्दत से पढ़ाई करेगा, शिद्दत से प्रैक्टिस करेगा तो। क्लियर है? जरूर से करना। तो आज हमारा आखिरी लेक्चर है इस चैप्टर का, आज ये सर्कल चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। वीडियो को ध्यान से देख लेना, छोटा सा प्रैक्टिस सेट है, फटाफट से चलो सॉल्व करवाते हैं। तो सबसे पहला एग्जाम्पल स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है आपको, चलो सॉल्व करवाते हैं। अब देखो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखो हमने तीन चीज पढ़ा था इसके पहले के लेक्चर में, टेंजेंट सिकेंट सेगमेंट थ्योरम पढ़ा था, इंटरनल डिवीजन ऑफ कॉर्ड देखा था, एक्सटर्नल डिवीजन ऑफ कॉर्ड देखा था। इसी के बेस पे ये प्रैक्टिस सेट पूरा का पूरा बेस्ड है। तो चलो सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले क्या बोल रहा है, एक फिगर दिया हुआ दिख रहा है, पीक्यू जो है यहाँ पे, पीक्यू ये क्या है, टेंजेंट है, दिख भी रहा है और बोला है ना पीक्यू टचेस द सर्कल, मतलब पीक्यू इज द टेंजेंट। तो यहाँ पे लिख सकते हो आप पीक्यू इज टेंजेंट, पीक्यू मेरा क्या है, टेंजेंट है, ओके। फिर क्या बोल रहा है कि पीक्यू का जो वैल्यू है बारह सेंटीमीटर दिया हुआ है, मतलब सेंटीमीटर नहीं है सिर्फ बारह लिखा हुआ है, तो पीक्यू का वैल्यू ट्वेल्व दिया हुआ है। पीआर का जो वैल्यू है, this is the PR, ये पीआर जो है ना ये इसका वैल्यू दिया, लेकिन ये मुझे एक बात बताओ ये पूरा पीएस क्या है, ये पीएस एक्चुअल में क्या है, एक सीकेंट है। तो PS is a secant, PS is a secant, मतलब यहाँ पे टेंजेंट भी दिया हुआ है, यहाँ पे सीकेंट भी दिया हुआ है, तो क्या होगा, टेंजेंट सीकेंट सेगमेंट थ्योरम यहाँ पे यूज होगा, जिसमें इस सीकेंट में आप देखोगे तो पीआर का वैल्यू यहाँ पे दे रखा है उन्होंने, तो पीआर का वैल्यू है कितना, आठ, पीआर का वैल्यू आठ दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन क्या पूछे, पीएस निकालो और आरएस निकालो, मतलब ये पूरा पीएस है और ये जो आरएस है इसका वैल्यू निकालो। तो सबसे पहले हम लोग आरएस निकाल लेंगे, आरएस निकल जाएगा तो पीएस भी निकल जाएगा, पीआर प्लस आरएस करके, ठीक है। तो चलो सबसे पहले सॉल्व करेंगे। यहाँ पे एक चीज हम जानते हैं, क्या जानते हैं दोस्तों, कि यहाँ पे एक चीज हम लोग बोल सकते हैं कि यहाँ पे क्या लगने वाला है, टेंजेंट सीकेंट थ्योरम लगने वाला है। तो according to tangent secant segment theorem, according to tangent secant segment theorem क्या बोलता है हमारा, जो टेंजेंट सीकेंट सेगमेंट थ्योरम क्या बोलता था, याद करो पिछला लेक्चर जिसमें हमने आपको पढ़ाया था कि जो टेंजेंट होता है उसका स्क्वायर होता है, पीक्यू स्क्वायर हो जाएगा, तो PQ square will be equal to what, PQ square जो होगा वो क्या हो जाएगा, ये जो पीआर है और ये आरएस है, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा, तो that is PQ square will be equal to PR multiply by PR, ये पूरा मल्टी, ये पीआर जो है पीआर मल्टीप्लाई बाय ये पूरा पीएस, तो पीआर मल्टीप्लाई बाय पीएस ये हमारा क्या है, टेंजेंट सीकेंट सेगमेंट थ्योरम है, तो पीआर मल्टीप्लाई बाय पीएस ये हम जानते हैं, ये हमने पढ़ चुका है दोस्तों, ये हमने क्या किया है दोस्तों, ये हमने पढ़ चुके हैं थियरी में, मैंने पिछले लेक्चर में पढ़ाया था। टेंजेंट सेगमेंट थ्योरम क्या बोलता है कि जो टेंजेंट होता है उसका स्क्वायर इज इक्वल टू जहां से सीकेंट स्टार्ट हो रहा है मतलब पीआर और ये पूरा सीकेंट पीएस मल्टीप्लीकेशन में आ जाएगा। पीक्यू का वैल्यू मुझे पता है ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व का स्क्वायर कर दो यहाँ पे इज इक्वल टू, ठीक है ना, पीआर का वैल्यू कितना दिख रहा है आपको, पीआर का वैल्यू दे रखा है उन्होंने, पीआर का वैल्यू एट है, मल्टीप्लाई बाय पीएस का वैल्यू मुझे पता नहीं है तो पीएस आ जाएगा यहाँ पे, तो ये ट्वेल्व का स्क्वायर होता है वन फोर्टी फोर, ठीक है, is equal to eight multiply by PS, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब देखो पीएस का वैल्यू चाहिए यहां से, तो मिल जाएगा पीएस का वैल्यू कितना आ जाएगा दोस्तों, देखो PS is equal to what, PS is equal to one forty four divide by eight हो जाएगा। देखो one forty four divide by eight, तो एट वन जा एट, एट वन जा एट, कितना बचा सिक्स सिक्सटी फोर, एट एट जा सिक्सटी फोर, तो पीएस का वैल्यू मिल गया यहां से एटीन, ठीक है, पीएस मिल गया एटीन यूनिट। लेकिन हमें सिर्फ पीएस निकालना है क्या नहीं, पीएस के अलावा क्या निकालना है, आरएस भी निकालना है। तो यहां पे एक चीज पता है हमको कि पीएस जो है ये क्या है, पीएस जो है ये पीआर प्लस आरएस है, देख पा रहे हो डायग्राम से, पीआर प्लस आरएस कहां से आया, फ्रॉम डायग्राम, ऐसा बोल सकते हो आप, फ्रॉम डायग्राम, ठीक है ना, डायग्राम वो भी कैसा डायग्राम है, पीआरएस, ऐसा डायग्राम है, बराबर ना, पीआरएस, ठीक है। अब यहां पे आप देखोगे तो PS is equal to PR plus RS है, तो पीएस का वैल्यू 18 दिया हुआ है, पीआर का वैल्यू मुझे पता है कितना है दोस्तों, पीआर का वैल्यू 8 दिया हुआ है, तो यहां से हमें आरएस मिल जाएगा, तो RS will be equal to what, 18 minus eight, ठीक है, तो देयरफॉर आरएस का वैल्यू कितना आ गया, 10 यूनिट आ गया, और यही हमें निकालना था, ये निकालना था, तो आरएस का वैल्यू कितना आ गया दोस्तों, कितना आ गया, 10 यूनिट। तो हमारा जो दो वैल्यू पूछा था कि पीएस का वैल्यू निकालो एंड आरएस का वैल्यू निकालो, तो पीएस आ गया 18 यूनिट एंड आरएस आ गया 10 यूनिट। कितना सिंपल था, है कि नहीं दोस्तों, बहुत बेहतरीन तरीके से हमने पढ़ा दिया है। चलो फिर आगे बढ़ते, ये था हमारा सबसे पहला क्वेश्चन कितना इजी था, है कि नहीं? फटाफट से कमेंट करके बताओ। देखो ये जो चीजें होती है ना, ये होती इजी है, लेकिन जो हमारे बच्चे लोग होते हैं वो क्या सोचते हैं कि यार क्वेश्चन देखो इतना हार्ड लग रहा है। लेकिन मुझे एक बात बताओ, अगर हमने थ्योरेटिकल चीजें पढ़ी हुई है, उसका कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा हुआ है, तो कोई भी चीज हार्ड है क्या? आप देखो ये क्वेश्चन को मैंने पढ़ा दिया, अब आपको कितना इजी लग रहा है क्योंकि आपको कॉन्सेप्ट पता चल गया। अब कॉन्सेप्ट को बस यूज करना है, ऐसे कितने भी टाइप के एग्जाम्पल आने तो एग्जाम में आप उसको कर पाओगे, करेक्ट है, है कि नहीं? तो ऐसे ही आपको पढ़ते रहना है। तो ये हो गया पीएस एंड आरएस निकाल लिया। आप चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या है चलो देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, एक फिगर है यहाँ पे देख पा रहे हो, इसमें बोल रहा है कि कॉर्ड एमएन जो है और कॉर्ड आरएस, ये एमएन है ये आरएस है, ये दोनों क्या हो रहे हैं, इंटरसेक्ट हो रहे हैं पॉइंट डी पे। मुझे ये डायग्राम देख के कौन बताएगा कि ये जो कॉर्ड का इंटरसेक्शन हो रहा है वो इंटरनली हो रहा है कि एक्सटर्नली हो रहा है? अरे यार क्लियर कट दिख रहा है ना, क्लियर कट पता चल रहा है कि ये जो सर्कल है इसके अंदर यहाँ पे डी पॉइंट पे इंटरसेक्शन हो रहा है, मतलब ये कौन सा थ्योरम है इसमें, इंटरनल डिवीजन ऑफ कॉर्ड, याद आ रहा है इंटरनल डिवीजन ऑफ कॉर्ड, वही वाला थ्योरम लगने वाला है। तो इसमें दो चीज पूछा है, पहला है आर डी फिफ्टीन है, डी एस फोर है, एम डी एट है, फाइंड डी एन निकाल लेंगे। चलो नंबर वन सॉल्व करते हैं। क्या दिया हुआ है, आर डी का वैल्यू हमें दे रखा है पंद्रह, डी एस का वैल्यू दे रखा है चार, एम डी का वैल्यू दे रखा है उन्होंने आठ, और हमें डी एन का जो वैल्यू है वो क्वेश्चन मार्क है, मतलब निकालना है। तो मुझे एक बात बताओ, जैसे कि मुझे यहाँ पे पता चल गया कि यहाँ पे यूज क्या हो रहा है, internal division of chord use हो रहा है, तो हमारा थ्योरम लगेगा according to the theorem of internal division of chord. तो हम लोग क्या लगा सकते हैं, अकॉर्डिंग टू, ऐसा लिखना है तो आप लिख भी सकते हो, एक डायलॉग आप लिख सकते हो, क्या बोल रहे हैं कि chord M N and chord R S, ऐसा लिखो यहाँ पे, chord M N and R S intersect, intersect at point D, ठीक है, at point D, therefore by theorem of internal division of chord, internal division of chord, क्या है हमारा इंटरनल डिवीजन ऑफ कॉर्ड का थियरम, क्या बोलता है, क्या फॉर्मूला बनेगा, MD multiply by DN is equal to RD multiply by DS, यही है हमारा इंटरनल डिवीजन, करेक्ट है। तो लिख दो formula, that is MD multiply by DN is equal to RD. देखो एमडी, ये एमडी और ये डीएन, करेक्ट है, आ गया मल्टीप्लीकेशन में, बीच में इक्वल आ गया, ये आरडी और ये डीएस, तो आरडी मल्टीप्लाई बाय डीएस, जो वैल्यू पता है वो डाल दो, जो नहीं पता है वो ऑटोमेटिकली निकल जाएगा। अब देखो एमडी का वैल्यू पता है क्या, देखो यहाँ पे एमडी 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 एट दिया हुआ है, ठीक है, डीएन का वैल्यू निकालना है तो वैसे का वैसे ही रहेगा, इज इक्वल टू आरडी का वैल्यू देखो दिया हुआ है क्या, आरडी देखो आरडी आरडी दिया हुआ है पंद्रह, ठीक है, करेक्ट है, डीएस का वैल्यू दे रखा है क्या चार, ये हो गया, तो ये हो जाएगा एट डीएन, ठीक है, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा eight dn is equal to fifteen four the sixty हो गया, तो therefore dn will be equal to what, dn will be equal to sixty upon eight, dn का वैल्यू कितना हो जाएगा सिक्सटी अपॉन एट हो जाएगा, करेक्ट है कि नहीं। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, हमारा वैल्यू निकल जाएगा। चलो सॉल्व करें, सिक्सटी अपॉन एट करके देखो, आ, ये हो जाएगा फोर के टेबल में फोर टू जा एट, ये हो जाएगा फोर फिफ्टीन जा, मतलब पंद्रह बाय टू, पंद्रह बाय टू का मतलब होता है साढ़े सात, तो देयरफॉर आपका डीएन का वैल्यू आ गया dN is equal to 7.5। Centimetre नहीं दिया तो डायरेक्ट यूनिट लिख दो, तो 7.5 यूनिट, ये हो गया आपका एक आंसर। डीएन आ गया, मतलब पहला वाला सॉल्व हो गया आपका, फर्स्ट वन इज सॉल्व, ठीक है। सेकंड वाला क्या बोल रहा है देखो, सेकंड वन क्या बोलता है, सेकंड वाला कि आर एस अठारह है यहाँ पे, R S is equal to अठारह, चलो ठीक है। एमडी नौ है मेरा, यहाँ पे एमडी नौ है, डीएन मेरा दे रखा है उन्होंने इस बार आठ, और हमें डीएस को कैलकुलेट करना है। देखो यहाँ पे डीएस को कैलकुलेट करना है, सेम अपना जो फिगर है ना, जो डायग्राम है वो सेम है, बस वैल्यूज चेंज करना है इस बार। तो सबसे पहले अगेन यहाँ पे भी क्या हो रहा है, इंटरनल डिवीजन ऑफ कॉर्ड हो रहा है, तो फॉर्मूला वही लगने वाला है, that is MD multiply by DN, ठीक है, वही वाला चीज according to the internal division of chord. तो क्या हो जाएगा, एमडी मल्टीप्लाई बाय डीएन। देखो MD multiply by DN same जो यहाँ पे किया वही सेम चीज है, बस वैल्यूज इस बार अलग अलग दिए हुए। तो MD multiply by DN is equal to RD multiply by DS, RD multiply by DS, correct है कि नहीं, आरडी मल्टीप्लाई बाय डीएस, ये हो गया। अब यहाँ पे देखो एमडी का वैल्यू मेरे पास दे रखा है उन्होंने कितना, इसमें देखो, इसमें मत देखना, गलती मत करना, सेकंड वाला का गिवन ये है, तो एमडी का वैल्यू दे रखा है क्या उन्होंने, बिल्कुल दिया नाइन, मल्टीप्लाई बाय डीएन दिया हुआ है आठ इज इक्वल टू आरडी का वैल्यू दिया हुआ है क्या, देखो आरडी का वैल्यू नहीं दिया है, ठीक है। ये आरडी जो है देखो कहां है आरडी, ये आरडी जो है ना इसका वैल्यू उन्होंने दे ही दिया ही नहीं है, तो मैं आरडी की जगह पे क्या मान सकता हूं, आरडी के जगह पे मैं क्या मान सकता हूं, आरडी रहने दो या फिर एक्स मान लेता हूं, ठीक है ना। आरडी के जगह पे मैं क्या मान सकता हूं, एस मान सकता हूं। ये आरडी जो है, अब यहां पे मैं डायग्राम में बताता हूं आपको, देखो ये आरडी का वैल्यू मुझे पता ही नहीं है, इसको मैंने एक्स मान लिया, ठीक है। डीएस का वैल्यू निकालना है, क्वेश्चन मार्क है, मतलब डीएस का वैल्यू भी नहीं पता है। तो मुझे एक बात बताओ, ये टोटल आरएस जो है ना, ये तो पता है ना मुझे अठारह, ये टोटल जो है पूरा का पूरा इतना जो वैल्यू है वो तो अठारह पता है ना मुझे, ठीक है। तो ये एक्स है, पूरा अठारह है, तो ये कितना हो जाएगा अठारह माइनस एक्स, तो मतलब ये डीएस के जगह पे मैं क्या लिख सकता हूं, अठारह माइनस एक्स लिख सकता हूं ना। समझ में आ रहा है कि नहीं, क्या किया मैंने, देखो एक बार और ध्यान से, अगर नहीं समझा होगा कोई बात नहीं, एक और बार देखो यार, फ्री में पढ़ा रहे हर एक चीज मेहनत करके पढ़ा रहे, आप लोग को काबिल बनाना है, बस यही मकसद है जिंदगी का, ठीक है। देखो यहाँ पे ध्यान से, एमडी नाइन था, डीएन एट था, आरडी मुझे पता नहीं है, ये आरडी जो है मुझे पता नहीं है, तो मैंने मान लिया कि आरडी का जो वैल्यू है ये मेरा एक्स है, मान लिया मैंने। डीएस का वैल्यू निकालना है, डीएस का भी नहीं पता है, लेकिन मुझे इतना पता है कि आर से लेके एस यानी पूरा वैल्यू अठारह है, तो पूरा अठारह है, ये एक्स है, तो ये कितना हो जाएगा अठारह माइनस एक्स हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा भैया, ये जो डीएस है अठारह माइनस एक्स हो जाएगा, तो मैंने डीएस की जगह पे क्या लिखा अठारह माइनस एक्स, करेक्ट है। आगे बढ़ो, ये हो जाएगा 72, नाइन एट seventy two is equal to eighteen multiply by x is eighteen x, x minus x is x square, ये क्या बन गया इक्वेशन बन गया, क्या बन जाएगा x square minus eighteen x, क्या बन जाएगा x square minus eighteen x plus seventy two is equal to zero. ये क्या बन गया एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया। इसको सॉल्व करना आता है ना हम लोग को, क्वाड्रेटिक इक्वेशन कितना सॉल्व किया यार इसके पहले अलजेब्रा में, मुझे बताओ क्या आएगा, मल्टीप्लीकेशन में 72 प्लस करके 18 आना चाहिए, कौन सा टेबल में आएगा बोलो, 72 कौन सा टेबल में आएगा, कौन सा टेबल में आएगा, ध्यान दो बिल्कुल अच्छी तरीके से। ट्वेल्व सिक्स सेवेंटी टू होता है, ट्वेल्व सिक्स ट्वेल्व फाइव सिक्सटी, ट्वेल्व सिक्स सेवेंटी टू, और ट्वेल्व और सिक्स को प्लस करूंगा तो एटीन भी आता है, मतलब मेरा क्या आ जाएगा, x square minus twelve x minus six x plus seventy two is equal to zero. समझ गया क्या आया, minus twelve x minus six x, दोनों को प्लस करूंगा तो माइनस एटीन एक्स आया, दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो सेवेंटी टू आ जाएगा। <coughs> समझ में आ रहा है? कॉमन निकालो, इसमें से कॉमन क्या निकलेगा, x common, x minus twelve bracket में, ये तो आपको इजी लगता होगा सॉल्व करने में, ठीक है ना, x माइनस ट्वेल्व, ठीक है, इसका कॉमन निकल गया। इन दोनों में कॉमन कौन निकलेगा, इन दोनों में माइनस सिक्स कॉमन निकलेगा, ठीक है, माइनस सिक्स कॉमन निकला, अंदर क्या बचेगा again x minus twelve is equal to zero. इसको सॉल्व कर लो, ब्रैकेट सेम है, x माइनस ट्वेल्व एक बार लिखा और ये x माइनस सिक्स एक बार लिख दो इज इक्वल टू जीरो। तो हमारा वैल्यू क्या आएगा, एक बार x is equal to twelve आ जाएगा, एक बार x is equal to six आएगा, मतलब हमारे पास दो दो x के वैल्यू आ गए। x को क्या माना था मैंने, x क्या है मेरे लिए, rd है, तो यहाँ पे देयरफॉर rd का जो वैल्यू है, यहाँ पे rd का जो वैल्यू है, rd को ही माना था x बराबर है, rd का जो वैल्यू है वो क्या आ रहा है, या तो ट्वेल्व है या तो सिक्स है। rd का जो वैल्यू है या तो ट्वेल्व है या तो सिक्स है, लेकिन मुद्दे की बात यह हमें ds का वैल्यू निकालना है। तो ds किधर है, ये ds है, तो ds के जगह पे क्या लिखा हुआ है, 18 माइनस एक्स, तो ds जो होगा वो एक्चुअल में क्या है, 18 माइनस एक्स। तो यहाँ पे ds का वैल्यू क्या हो जाएगा, 18 माइनस, इस बार x का वैल्यू 12 लेता हूं तो एक बार 6 आएगा ds का, और एक बार ds का वैल्यू 18 माइनस छह लूंगा तो कितना आएगा, 12 आएगा। मतलब इन शॉर्ट ds का जो वैल्यू है वो भी या तो 6 है या तो 12 है। समझ में आ गया कि नहीं आया, कितना सिंपल था। डीएस का वैल्यू जो हमें पूछा था या तो 6 है या तो 12 है, बाकी तो इसके पहले का जो डीएन वीएन निकाला था वो सब हमने ऑलरेडी निकाल चुके हैं, और दिस इज द सॉल्यूशन जो हमने बिल्कुल बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर दिया। देखो ध्यान से, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, अच्छी तरीके से मेहनत करना है दोस्तों, बस इतना ही बोलना चाहूंगा। एग्जाम में मेहनत जी तोड़ के करो, जितना हो सके उतना परिश्रम करना दोस्तों। लाइफ में एक ही मात्र फॉर्मूला है सक्सेस पाने का, वो है दोस्तों जी तोड़ मेहनत, वो करो, रिजल्ट एक न एक दिन अपने आप आएगा। दसवीं का बोर्ड एग्जाम क्या है, 99% मार्क्स निकाल सकते हो आप लोग अगर मेहनत करोगे तो, ठीक है, करोगे कि नहीं यार, नाम रोशन करना है आपका खुद का, सबसे पहले तो खुद का, फिर पेरेंट्स का, फिर कहीं जाके मेरा करना, ठीक है, जरूर से मेहनत करना। चलो आगे बढ़ जाते हैं, अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। क्या है अगला क्वेश्चन, तीसरा क्रमांक, थर्ड क्वेश्चन। हाँ देखो क्या बोल रहा है, एक फिगर है, चलो ठीक है, ये सर्कल दिख रहा है आपको। अब ये सर्कल में आप देख पा रहे होंगे कि ये एक लाइन है, ये टेंजेंट जैसा दिख रहा है, तो इज द सेंटर, ठीक है, B is the point of contact, चलो चलो ठीक है, ओई बोला है परपेंडिकुलर है, ऐसा है, ये एक सीकेंट दिख रहा है, ये एक टेंजेंट दिख रहा है, मतलब कहीं ना कहीं टेंजेंट सीकेंट थ्योरम यूज होने वाला है। तीन तीन चीज पूछा है, एडी निकालने पूछा है, किधर एडी, ये ए से लेके डी, ये पूरा निकालने पूछा है एडी, दूसरा डीसी निकालना है मतलब ये वैल्यू निकालना है, और तीसरा डीई निकालना है, डीई, चलो निकल जाएगा। कैसे निकालोगे, ध्यान देना बच्चों, अच्छी तरीके से ध्यान देना। तो सबसे पहले यहाँ पे क्लियरली बोल के रखा है कि मेरा जो ए से लेके बी है जो पॉइंट टच कर रहा है, मतलब ए बी मेरा क्या है, टेंजेंट है, तो ए बी इज टेंजेंट. उसके बाद क्या आपको दिख रहा है, ए से लेके डी, ये ए डी क्या है आपके लिए, सीकेंट, इज अ सीकेंट. तो हम लोग क्या लगा सकते हैं यहाँ पे, बाय टेंजेंट।
secant segment theorem. हम लोग ने क्या लगाया, टेंजेंट सीकेंट सेगमेंट थ्योरम, क्योंकि टेंजेंट भी है सीकेंट भी है, तो चलो लगा दिया टेंजेंट सीकेंट थ्योरम। क्या बोलता है टेंजेंट सीकेंट सेगमेंट थ्योरम कि जो टेंजेंट होता है उसका स्क्वायर लेना, यानी ए बी का स्क्वायर हो जाएगा इज इक्वल टू सीकेंट का स्टार्टिंग पॉइंट यानी AC multiply by the whole secant मतलब एडी। तो ये क्या हो जाएगा formula, AB square is equal to AC multiply by AD. समझ में आ रहा है? अब जो वैल्यू पता है ना ईमानदारी से इसमें डाल दो। मुझे एबी का वैल्यू पता है 12 दिया हुआ है तो 12 का स्क्वायर हो गया। एसी का वैल्यू पता है क्या, ईमानदारी से देखो 8 दिया हुआ है लिख दिया। एडी का वैल्यू पता है क्या, नहीं पता है एडी, तो अपने आप लिख दो यहाँ पे एडी। जो चीज नहीं पता है वो लिख दिया सेम टू सेम। इसका वैल्यू निकाल सकते हो, 12 का स्क्वायर होता है 144 is equal to 8 multiply by AD, तो देयरफॉर एडी का वैल्यू कितना आ जाएगा 144 अपॉन 8 कितना आ जाएगा देखो। Therefore AD will be equal to what, निकालो 144 को 8 से डिवाइड करो, 8 1 8 होता है 64, 8 8 64, मतलब एडी का वैल्यू आ गया 18। एडी का वैल्यू कितना निकाला आपने, 18 निकाल लिया, समझा ये चीज यहां तक। एडी का वैल्यू कितना आ गया, 18 आ गया, 18 यूनिट लिख दो यहाँ पे, यूनिट, यूनिट लिखना बहुत जरूरी है, यूनिट, ठीक है, सेंटीमीटर नहीं लिखा है ना तो यूनिट लिख दिया। तो AD is equal to 18 आ गया। अब यहां पे अगर आप देखोगे एडी का वैल्यू, ये पूरे का वैल्यू कितना आ गया, 18 आ गया। और कुछ वैल्यू पता है क्या इसमें आपको, एसी का वैल्यू आपको पता है 18। मुझे एक बात बताओ, ये पूरा जो एडी है ना, ये पूरा जो एडी है, देखो इसको ध्यान से, ए से लेके डी पूरा एडी जो है ये एक्चुअल में क्या है, AC plus CD, AC plus CD है ना, एसी प्लस सीडी करोगे तो ये पूरा एडी बनेगा। ये पूरा एडी का वैल्यू 18 है, एसी का वैल्यू मुझे पता है 8 है, तो यहां से सीडी का वैल्यू निकाल लोगे तो therefore CD will be equal to what, 18 minus 8, तो सीडी का वैल्यू मिल जाएगा यहां पे कितना, 10। सीडी का वैल्यू कितना मिल गया, 10 मिल गया कि नहीं मिल गया, 10 यूनिट आ गया। सीडी का वैल्यू 10 यूनिट आ गया, समझ में आ गया। अब देखो, अब ये सीडी मतलब डीसी, वही एक ही बात है, सीडी बोल लो या फिर डीसी बोल लो एक ही बात है। 10 आ गया, एडी आ गया, डीसी आ गया, अब बचा है डीई। मुझे एक बात बताओ, डीई कैसे निकालोगे, कौन दिमाग लगाएगा यहाँ पे, क्या कर सकते हैं हम लोग डीई निकालने के लिए। तो देखो अगर आप ध्यान दोगे तो डीई जो होगा, ठीक है, डीई जो होगा, ये जो डीई होगा ये ईसी के बराबर होगा, DE is equal to EC होगा। या फिर मैं सीधा ऐसा भी लिख सकता हूं कि जो मेरा डीई होगा, ये डीई होगा is equal to half of ये पूरा वैल्यू जो होगा डीसी। मुझे बताओ क्यों होगा, क्योंकि देखो यहाँ पे ये जो सर्कल से पॉइंट निकल के आ रहा है ये इसको परपेंडिकुलर, मतलब ये आधा है ये आधा है, तो ऑब्वियसली ये जो डीई का जो वैल्यू है इस पूरे कॉर्ड का आधा है, तो DE is equal to half of the DC Q, that is the perpendicular to the centre of the circle, perpendicular to centre, perpendicular drawn from centre, ठीक है ना, ऐसा लिखो इसको, चलो perpendicular drawn from centre of circle, perpendicular from the centre of the circle to the chord, to the chord bisect the chord. समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूं मैं? ये चीज लंबा चौड़ा जो मैंने लिखा ये क्या है एक्चुअल में? ये जो पूरा आप लाइन देखो, अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो, पूरा मैथ्स है ना दोस्तों, ये देखो डीई जो पूरा लाइन है इसमें जो ई पॉइंट है ये एग्जैक्टली बीचों बीच है, तो ये जो डीई का जो वैल्यू होगा वो ये पूरे डीसी का आधा होगा, क्योंकि ये जो सर्कल से आप ड्रॉ कर रहे हो वो क्या कर रहा है, उस कॉर्ड को आधा आधा बाइसेक्ट कर रहा है ना, आधा आधा, तो ये आधा ये आधा, करेक्ट है कि नहीं, समझ में आ रहा है? तो इसके लिए हमने यहाँ पे क्या डाला, फॉर्मूला डाला कि that is D is equal to half of DC. तो डीसी का वैल्यू पता है ना मुझे, सीडी या फिर डीसी एक ही बात है, तो 10 है, ठीक है। इसको डीसी कर लो, चलो एक बात, एक काम करो, इसको आप क्या करो डीसी लिख लो, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे हमेशा। क्या लिखोगे, डीसी, डीसी, डीसी कितना आ गया, 12 आ गया, सॉरी 10 आ गया। तो D is equal to half of DC हो गया अच्छी तरीके से। अब इसको कैलकुलेट कर लो अच्छी तरीके से, आपका वैल्यू जो है वो आ जाएगा, that is DE is equal to half of DC. कितना है डीसी, ठीक है, कितना है डीसी मेरा, कहां गया डीसी का वैल्यू, अभी अभी निकाला 10, तो बस यहां पे लिखना है हाफ मल्टीप्लाई बाय 10 करोगे तो half multiply by 10 is 5, तो आपका डीई का वैल्यू कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा। करेक्ट है कि नहीं? तो डीई का वैल्यू आपको मिल जाएगा 5, जो कि बहुत बेहतरीन अच्छी तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, कर सकते हो कि नहीं, कर सकते हो तो जरूर से इसका आंसर निकालना। एक छोटा सा एक चीज है, ये आपके लिए मैं छोड़ रहा हूं, बस हाफ मल्टीप्लाई बाय 10 करना है, half multiply by 10 is nothing but 5, तो आपका डीई का वैल्यू कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया। हम चलते हैं अभी अगले क्वेश्चन की तरफ, चले अगले क्वेश्चन की तरफ, चलो देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। तो यहां पे आप देखोगे तो क्वेश्चन क्या पूछा है, ध्यान से देखना इसको। क्वेश्चन में एक फिगर है यहाँ पे जिसमें बोल के रखा है कि जो पीक्यू है यहाँ पे, this one this BQ, PQ का वैल्यू उन्होंने दे रखा है 6, क्यूआर का वैल्यू दे रखा है उन्होंने टोटल 10, और पीएस का जो वैल्यू है वो दे रखा है 8। हमें पूछा है टीएस का वैल्यू निकालना है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख के भी बोल पा रहे होंगे, बहुत सिंपल दिख रहा है ये क्वेश्चन, आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पे आपको दिख रहा है दिस इज द पार्ट, ये वाला पार्ट पूरा दिख रहा है आपको, this is the part we called as the PQR। ये जो पीक्यू का, पीक्यूआर का जो पार्ट दिख रहा है आपको, ये क्या दिख रहा है, यहां पे आपको क्लियरली पता चल रहा है कि इसमें से ये जो पार्ट है ये सिकेंट नहीं है, ये वाला पार्ट जो है, मतलब देखा जाए तो इसमें से कोई एक पार्ट टेंजेंट नहीं है, तो मतलब टेंजेंट सिकेंट सेगमेंट थ्योरम तो नहीं लगने वाला। तो ऑब्वियसली आप देख पा रहे हो कि ये जो आरक्यू का जो कॉर्ड था ये ऐसा आ रहा है, और ये भी एक टीएस नाम का कॉर्ड था ये भी ऐसा आ रहा है, और ये दोनों आपस में इंटरसेक्ट हो रहे एक पॉइंट पी पे। मतलब कहीं ना कहीं ये जो क्वेश्चन है ये क्या बोलता है कि मेरा जो कॉर्ड, मेरा जिसका नाम है टीएस जो है और जिसका नाम है कॉर्ड आरक्यू, ये दोनों एक्सटर्नली टच कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये कौन सा एग्जांपल है, that is the external division of chord का एग्जांपल है। इंटरनल डिवीजन तो ऑलरेडी देख लिया हमने, तो ये एक्सटर्नल डिवीजन का एग्जांपल है। तो chord TS and RQ are touching at पॉइंट P पे टच कर रहे हैं, इसका मतलब by external division of chord theorem, external division of chord, ये थ्योरम के अकॉर्डिंगली क्या होता है, हमने थ्योरम पढ़ा हुआ है, कभी भी कोई पॉइंट अगर एक्सटर्नली टच करता है तो क्या होता है, यहां पे हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जो PQ है मेरा स्टार्टिंग का पॉइंट PQ और multiply by the whole chord जिसका नाम है PR, तो PQ multiply by PR जो होगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों, PQ multiply by PR जो होगा वो क्या हो जाएगा, PS मल्टीप्लाई बाय PT हो जाएगा। इसी को हम लोग बोलते हैं ना एक्सटर्नल डिवीजन ऑफ कॉर्ड। इसमें जो वैल्यू है बस डाल दो, PQ का वैल्यू दे रखा है 6, PR का वैल्यू दे रखा है क्या, नहीं, PR नहीं पता है, देखो P से लेके R किधर है, PR मुझे नहीं पता है, तो ये PR के जगह पे PQ प्लस QR लिख सकता हूं, तो PQ प्लस QR लिख सकता हूं इस PR के जगह पे, इज इक्वल टू PS का वैल्यू दे रखा है क्या उन्होंने 8, और PT का वैल्यू जो है मुझे नहीं दिया हुआ है, तो PT is nothing but PT मतलब PS प्लस ST, समझ में आ रहा है, तो PS प्लस ST या फिर TS बोल लो उसको, ST बोल लो या फिर TS बोल लो, बात एक ही है, करेंगे, समझ में आ रहा है। देखो बहुत सिंपल होता है, बस ध्यान लगाना है आपको। तो 6 मल्टीप्लाई बाय PQ का वैल्यू पता है क्या आपको, P से लेके Q का वैल्यू पता है क्या, 6 है, अगेन PQ का वैल्यू पता है ना कितना है, 6 प्लस QR का वैल्यू पता है क्या, देखो QR का वैल्यू है 10, ठीक है, QR का वैल्यू कितना है 10 लिख दिया। फिर 8 मल्टीप्लाई बाय PS का वैल्यू पता है क्या, अगेन देखो 8 प्लस TS का वैल्यू पता है क्या, नहीं निकालना है, तो इसको एज इट इज रख दिया, इसको पूरा सॉल्व करो, 6 प्लस 10 हो जाएगा 60, सॉरी 16, 6 multiply by 6 plus 10 is 16 is equal to 8, अंदर मल्टीप्लाई करो, 8 8 जा 64 हो गया, 8 मल्टीप्लाई बाय TS is कितना हो जाएगा 8 TS। तो सॉल्व कर लेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये 16 4 जा 64 होता है, करेक्ट है, 16 4 जा 64 हो गया, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा दोस्तों, is equal to is equal to sixty four is equal to sixty four plus eight T S, एक मिनट, ठीक है, पी एस का वैल्यू 8 है, ठीक है, दे रखा है उन्होंने, पी एस का वैल्यू जो है वो 8 दे रखा है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, टी एस का वैल्यू निकालना है ना, 6, क्यू आर का वैल्यू 10 दे रखा है, क्यू आर का वैल्यू 10 है, पी क्यू का वैल्यू 6 है, ठीक है, तो पी आर, तो P Q plus Q R, six plus ten कितना होता है 60, सोलह, सिक्सटीन सिक्स, हाँ देखो यहाँ पे गड़बड़ क्या किया हमने, देखो हमने यहाँ पे सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर होता है, सिक्सटीन सिक्स जा नाइनटी सिक्स होता है, मैंने ये गड़बड़ कर दिया। देखो जब भी आप कैलकुलेशन करते हो ना तो थोड़ा बहुत आपका मिस्टेक हो सकता है, तो हमेशा याद रखा करो कि कहां पे आप गड़बड़ कर रहे हो। तो सिक्सटीन सिक्स जा नाइनटी सिक्स होता है, तो ninety six minus sixty four is equal to eight T S हो जाएगा, ठीक है, एट प्लस टी एस माफ करना, ठीक है, एट एट जा sixty four plus eight multiply by T S is eight T S, तो सिक्सटीन से माइनस करो टू हो जाएगा, सिक्स में से फोर गया two and nine minus six is three, thirty two is equal to eight T S. तो therefore T S is equal to thirty two by eight, तो देयरफॉर आपका टी एस का वैल्यू आ जाएगा फोर। कितना आ गया? टी एस का वैल्यू आ गया फोर यूनिट। समझा? T S is equal to four unit. बहुत ज्यादा सिंपल तरीके से हमने इसको सॉल्व कर दिया। बहुत ज्यादा सिंपल क्वेश्चन है, दो मार्क्स के लिए एग्जाम में आ सकता है, इसको जरूर से आप लोग कर लेना, ठीक है, कर लोगे। चलो आगे बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा इस प्रैक्टिस सेट और इस चैप्टर का आखिरी क्वेश्चन, जिसका नाम है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्या क्वेश्चन है? एक यहाँ पे डायग्राम दिख रहा है आपको, ठीक है, सेगमेंट ई एफ डायामीटर है, चलो ठीक है, सेगमेंट डी एफ दिख रहा है, इट इज अ टेंजेंट दिख भी रहा है, ठीक है, the radius of the circle is R. Circle का जो रेडियस है ना ये आर है, मतलब एक हमें ई से एच तक का वैल्यू आर मान लो। Prove that DE multiply by G is equal to four R square. तो डी ई ये वाला है, DE multiply by GE, GE मतलब ये वाला, तो DE multiply by GE is equal to four R square prove करना है। तो चलो देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। तो सबसे पहले ध्यान दो कि इसमें हम लोग कर क्या सकते हैं। देखो तो सबसे पहले एक छोटा सा हम लोग ना इसमें कुछ फेरबदल करते हैं, फेरबदल इन द सेंस कुछ छोटा सा यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करते हैं यहाँ पे कि जो सेगमेंट जी है ना, सॉरी पॉइंट जी है ना, ये जो एफ है ना, इसको मैं एक लाइन से ज्वाइन करने की कोशिश करता हूं, ठीक है। देखो यहाँ पे ध्यान से, तो मैं क्या करता हूं, एक सेकेंड, यहां पे मैं इसको ज्वाइन करता हूं, दिख रहा है ये लाइन ज्वाइनिंग किया मैंने। तो एक सेगमेंट मैंने क्या किया, कंस्ट्रक्ट किया। तो यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा constructing segment, construct construct segment GF. हमने क्या किया है, जीएफ को ड्रॉ किया है, <laughs> है कि नहीं, जीएफ है ना ये, तो इसको जीएफ को हमारा हमने ड्रॉ कर दिया, सेगमेंट जीएफ को ड्रॉ किया। अब यहाँ पे क्लियरली पता है कि ईएफ मेरा डायामीटर है, सेगमेंट जो ईएफ है ये क्या है दोस्तों, डायामीटर है। सेगमेंट जी ईएफ जो है वो मेरा क्या है, डायामीटर है। और मेरा जो सेगमेंट यहाँ पे देख पा रहे होंगे ई और ये जी और ये एफ जो है, मतलब ये जो एंगल आप देख पा रहे होंगे, ये जो एक एंगल यहाँ पे बनता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं इस एंगल की, तो एंगल का नाम क्या है दोस्तों, एंगल मेरा ईजीएफ जो है ये कितना होगा बताओ, ये एंगल कितना होगा, ऑब्वियसली 90 डिग्री होगा। This angle will be 90 degree, तो angle EGF is equal to 90 degree. क्यों है ये इंस्क्राइब एंगल, ठीक है, ये क्यों है इंस्क्राइब एंगल, ये हमने पढ़ चुके हैं ऑलरेडी इस चैप्टर में। तो इंस्क्राइब एंगल थ्योरम के अकॉर्डिंगली ये क्या है दोस्तों, ठीक है, inscribe angle in a semi circle, इसके अकॉर्डिंगली ये 90 डिग्री हो जाएगा। और देख के भी लग रहा है करेक्ट है, ये हमने बता दिया। अब यहाँ पे नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, ये जो ट्रायंगल आपको दिख रहा है ईजीएफ का जो वैल्यू आ गया 90 डिग्री का, इसमें हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जहां पे जो सेगमेंट है मेरा, देख पा रहे हो यहाँ पे आप लोग, ये जो सेगमेंट है मेरा डी से लेके एफ एफ पॉइंट तक <coughs> मेरा जो सेगमेंट है ये क्या है मेरे लिए, टेंजेंट है। तो मैं क्या बोल सकता हूं कि segment DF is a tangent also. Segment DF जो है ये मेरे लिए क्या है दोस्तों, टेंजेंट है। अब इसके अकॉर्डिंगली क्या बोल सकता हूं मैं कि अगर मेरा सेगमेंट जो है डीएफ टेंजेंट है तो मैं क्या बोल सकता हूं, मेरा ये जो ई है, ठीक है, ये एफ जो है और ये जो डी है, यह, यहां मुझे बता दो आप लोग, ये जो एंगल अगर मैं बनेगा, ये ट्रायंगल को मैं अगर कंसीडर करूं in triangle EFD, EFD consider करूं तो एंगल एफ जो है मेरा ये 90 डिग्री होगा, एंगल एफ जो होगा वो 90 डिग्री होगा। अब इसके अकॉर्डिंगली क्या बोल सकता हूं कि एंगल एफ मेरा 90 डिग्री है तो मेरा जो एफ जी जो पार्ट है, यानी कि ये जो पार्ट है ये डीई के परपेंडिकुलर भी है, तो FG is perpendicular to DE also, FG मेरा डीई के परपेंडिकुलर ही है, ठीक है। तो मैं क्या बोल सकता हूं कि क्लियर कट यहां पे पता चल रहा है कि एक ये एंगल और एक ये एंगल, दोनों एंगल क्या हो रहे हैं, एंगल एंगल टेस्ट से सेटिस्फाई कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं मेरा जो दो ट्रायंगल है मेरा EFD और EGF, देखो EFD, क्या बोलूंगा मैं, ट्रायंगल EFD और ये ट्रायंगल EGF, ये दोनों क्या होंगे, एक दूसरे को सिमिलर होंगे। कौन से टेस्ट से सिमिलर होंगे ऑब्वियसली बताओ मुझे, ठीक है, similarity of right angle triangle, similarity of right angle triangle. तो similarity of right angle triangle से ये दोनों क्या हो गए, सिमिलर हो गए। एंड जब भी कोई दो ट्रायंगल सिमिलर हो जाता है तो corresponding sides of congruent triangle या फिर corresponding sides of similar triangle से हम लोग क्या बता सकते हैं, इसका रेशियोज बता सकते हैं। तो हमारा जो रेशियोज बनेगा वो क्या बनेगा दोस्तों, EF जो होगा, EF ये जो होगा यहाँ पे इस, इसमें ही देख लो ना, ये जो EF होगा वो EG के इक्वल में आ जाएगा, तो EF अपॉन EG, ठीक है, यहाँ पे EF होगा, EF अपॉन EG होगा, is equal to, is equal to DE upon FE हो जाएगा, DE upon FE is equal to DE upon FE। ये क्यों लिया हमने, corresponding sides of similar triangle, देख पा रहे हो आप लोग, हमने इसका रेशियो निकाल दिया। अब इससे होगा क्या, हमें कुछ वैल्यू पता है, देखो क्या पता है कि यहां पे अगर आप ध्यान दोगे, अगर आप ध्यान दोगे तो जैसे मैंने आपको बताया और क्वेश्चन में भी बोला हुआ है कि यहाँ पे हम लोग को जो रेडियस दिया है वो आर दिया है, तो ये आर है तो ये भी आर होगा, और पूरा मिला के EF अगर आप कंसीडर करो, EF यानी FE जो कंसीडर करो, ये क्या होगा, टू आर होगा, क्या हो जाएगा, टू आर हो जाएगा। तो EF जो है ये पूरा, ये पूरा जो EF है वो कितना हो जाएगा दोस्तों, टू आर, ये पूरा EF R plus R two R हो जाएगा। नीचे क्या है मेरा EG, नीचे क्या है ईजी, या फिर मैं इसको जीई बोलता हूं, ईजी को जीई लिख सकते हैं ना यार, लिख सकते हैं बिल्कुल, इसको मैं जीई बोलता हूं, इज इक्वल टू ये डीई जो है यहाँ पे आप देख पा रहे हो, ये डीई जो है इसको मैं एज इट इज लिखता हूं, यहाँ पे डीई की जगह पे डीई, लेकिन ये जो ईएफ है या फिर एफई है इसका वैल्यू कितना है, अगेन टू आर है। क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो two R multiply by two R कितना हो जाएगा, फोर आर स्क्वायर हो जाएगा, is equal to DE multiply by GE हो जाएगा। और इसको अगर मैं सीधा लिख दूं तो DE multiply by GE is equal to four R square बन जाएगा। और यही चीज को आप लोग को प्रूफ करना था, DE multiply by GE is equal to four R square, और यही चीज आपको प्रूफ करना था, तो हमने यहाँ पे लिख दिया हैंस प्रूव्ड, ये चीज हमने यहाँ पे प्रूफ करके दिखा दिया। क्लियर है, समझ में आ गया दोस्तों, कितना सिंपल एग्जांपल था, इतना बेहतरीन तरीके से और इजी तरीके से हमने इसको सॉल्व करके आप लोग को दिखा दिया है। तो, तो ये था टोटल पांच का पांच एग्जांपल इस प्रैक्टिस सेट का, जिसको हमने बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसको सॉल्व करा दिया। और उम्मीद करता हूं कि आपको ये पूरा चैप्टर, ये पूरा एक्सरसाइज प्रैक्टिस सेट आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ ये लेक्चर आज का स्टॉप होता है, इसी के साथ ये प्रैक्टिस सेट भी स्टॉप होता है, और इसी के साथ ये चैप्टर भी होता है टोटली हंड्रेड परसेंट कंप्लीट। ठीक है, अब ऐसे ही और भी वीडियोस आते रहेंगे कंटिन्यूअसली, आप लोगों का सिलेबस बहुत अच्छे तरीके से आ रहा है, तो चिंता मत करना, अच्छे तरीके से पढ़ाई करते रहो, बस अच्छे तरीके से मन लगा के आपको हर एक चीज मिलती रहेगी। ठीक है, चलो आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आया, अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.